अगर आपके पास भी कई सारी कोल्ड ड्रिंक की बॉटल इकट्ठी हो गई हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कोल्ड ड्रिंक की बॉटल्स का इस्तेमाल करके बहुत ही अच्छी चीज़ आप अपने किचन के लिए तैयार कर सकते हैं, जो आपके बहुत काम आएगी। तो मैंने यहाँ पर तीन बॉटल ली हैं एक साइज़ की और इसे मैं कट कर रही हूँ कटर से। तो जहाँ पर इसका जो रैपर लगा है वहाँ से ऊपर से कट कर रही हूँ, आप चाहें तो मार्क कर सकते हैं। मैं इसी के साथ साथ कट कर रही हूँ। ये देखिए, एक बॉटल कट कर ली है और इसी तरह से इसी के नाप से हम दूसरी बॉटल कट कर लेंगे। किनारों को बराबर करने के लिए सीजर्स की हेल्प ले सकते हैं। तीनों बॉटल्स मैंने कट कर ली हैं। ये देखिए, रैपर भी हटा दिया है इनके ऊपर और मैंने एक कार्डबोर्ड का पीस लिया है और इस तरह से बॉटल्स को मैंने अरेंज किया है इसके ऊपर और मार्क कर रही हूँ। इसके बाद हम इसे कट कर लेंगे। तो बिल्कुल बॉटल के साइज़ के हिसाब से हमें इसे कट करना है। ये देखिए, तो इस तरह से हम बॉटल के लिए बेस तैयार कर रहे हैं। तो थिक कार्डबोर्ड लिया है मैंने और ये देखिए बॉटल के नीचे मैं ग्लू लगा रही हूँ और बॉटल्स को इस तरह से पास पास रखते हुए चिपकाना है कार्डबोर्ड के ऊपर। बॉटल का नीचे का पार्ट थोड़ा हार्ड होता है, इसलिए मैं ग्लू गन का इस्तेमाल कर रही हूँ और कहीं हमें ग्लू गन का इस्तेमाल नहीं करना है, अदरवाइज़ जो बॉटल का प्लास्टिक होता है वो मेल्ट हो जाता है। बॉटल चिपका ली हैं तीनों। इसके बाद मैं ये कपड़ा ले रही हूँ, लंबाई में इस तरह से कट कर रही हूँ इसको। इसके कॉर्नर्स को हल्का सा गोलाई देनी है, हल्का सा ट्रिम कर लें और साइड से भी इसे हल्का सा ट्रिम कर लेती हूँ। ये थोड़ा सा बड़ा हो रहा है। ये देखिए, इस तरह से कटिंग करने के बाद अब हम रिबन लगाएंगे इसमें। कोई रिबन या डोरी आपके पास पड़ी है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, नीचे से चिपकाना है इसे, जिससे ये मजबूती से चिपक जाएगा। इसके साथ ग्लू लगा दिया है मैंने ग्लू गन से। साइडों में ग्लू गन का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। ये देखिए, ऊपर हमें इतना रखना है इसको और नापते हुए अब हम दूसरे कॉर्नर को भी नीचे इसी तरीके से चिपका देंगे तो बहुत अच्छे से रिबन इसके साथ अटैच हो जाएगा और काफ़ी सामान आप इसमें रख सकते हैं इस तरह से। ये देखिए, ऊपर से अटैच करने के लिए मैं ट्रांसपेरेंट टेप का इस्तेमाल कर रही हूँ। सेलो टेप लगा दिया है ऊपर और साइडों में भी हम टेप को, रिबन को सेलो टेप की हेल्प से ही चिपकाएंगे। ये देखिए, बड़ा सा पीस ले लिया है मैंने और इस तरह से चिपकाना है इसको। दूसरी साइड में भी एक पीस चिपका देते हैं। तो इस तरह से हमने टेप लगा दिया है इसके ऊपर और अब हम इसे कवर करेंगे कपड़े से। तो ये देखिए, कपड़ा नीचे से हमने थोड़ा सा बड़ा रखा है, इसी के नाप से कट कर लिया था। ये पूरा कवर कर रहा है बॉटल्स को और ऊपर हमने बिल्कुल बॉटल के किनारे से लगाया है कपड़े को। अब लगाते हैं ग्लू। मैं कपड़े के ऊपर ग्लू लगा रही हूँ, बॉटल्स के ऊपर ग्लू नहीं लगा रही हूँ। अगर आपके पास कोई और ग्लू है जैसे कि फेवी बॉन्ड है तो आप बॉटल के ऊपर भी चिपका सकते हैं उसको।
ये देखिए, इस तरह से मैं कपड़े को टाइटली चिपका रही हूँ, पूरा चिपका लिया है नीचे तक। अब हमने इस तरह से नीचे से भी कपड़े को चिपकाना है, ग्लू लगा दिया है बॉटल्स के ऊपर, एक साइड से चिपका दिया है और ये इसके किनारे हैं, यहाँ पर भी ग्लू लगाया है, इस तरह से मोड़ दिया है इनको। और देखिए इधर हम फिर से ग्लू लगा रहे हैं और इस तरह से हमने इसे टाइटली चिपका दिया है और ये इस तरह से दिखाई दे रहा है, नीचे से क्लोज हो चुका है। अब हम ऊपर के किनारे को हाइड करने के लिए रिबन लगा रहे हैं। ये देखिए मैं कपड़े के ऊपर ही ग्लू लगा रही हूँ। इस तरह से हमें एक रिबन चिपकाना है इसके किनारों पर, जिससे फिनिशिंग आ जाएगी इसमें। और इसके लिए आप कोई थिक कपड़े का इस्तेमाल करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। कोई भी पुराना या नया कपड़ा आपके पास एक्स्ट्रा पड़ा हुआ है, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो कपड़ा मैंने इसके ऊपर चिपकाया है, काफ़ी टाइटली खींचते हुए इसे चिपकाइए, बॉटल को अच्छे से कवर करना चाहिए कपड़े को। कट कर देते हैं इसको और इसका जो दूसरा किनारा है वहाँ पर भी लगाते हैं ग्लू और इसे पूरा चिपका लेंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह से हमारा पीस तैयार हो रहा है। ऊपर से हम चिपका सकते हैं इसको फेविबॉन्ड का इस्तेमाल करके, ग्लू गन नहीं लगानी है। ये देखिए अगर आपके पास फेविबॉन्ड है तो आप इसे ऊपर से भी इस तरह से चिपका सकते हैं, ये और मजबूत हो जाएगा। नहीं है तो आप इसे ऐसे ही छोड़ सकते हैं। इधर भी हम इसे चिपका लेंगे। और ये देखिए सेंटर में मैंने ग्लू लगाया है और एक फ्लावर है मेरे पास ऐसे ही एक्स्ट्रा पड़ा हुआ, इसको लगा दिया है इसको डेकोरेट करने के लिए। और ये पीस तैयार हो गया है। ये हमारा किचन ऑर्गेनाइजर बन गया है। इसे आप अपने किचन में किसी भी कील के ऊपर हैंग कर सकते हैं और बहुत ही सुंदर सा स्पून होल्डर बनकर तैयार हुआ है और बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। आप इसमें बड़े साइज़ की चम्मचें रख सकते हैं, काफ़ी सारा स्पेस है इसके अंदर और कांटे, छुरी जो भी आपके पास है, काफ़ी सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाएंगी। तो इस तरह से आप इसे किचन में हैंग कर सकते हैं और काउंटर पर स्पून वगैरह रखने के लिए स्पेस नहीं है तो आप इस तरह का ऑर्गेनाइज़र तैयार कर सकते हैं। तो ये था पहला इस्तेमाल बॉटल का। और ये देखिए बॉटल का जो ऊपर का पार्ट बचा था उसका भी इस्तेमाल मैं आपको दिखा रही हूँ। मैंने एक इंच का मार्क कर लिया था गोलाई में। अब मैं इस तरह से पेटल्स तैयार कर रही हूँ इसमें। तो किसी भी पेन की हेल्प से आप पेटल्स ड्रॉ कर लें। तो तीनों पीसेस को हम इसी तरीके से तैयार करेंगे।
ये देखिए, ड्रॉ करने के बाद इसे कट करना है तो छोटी सीजर्स की हेल्प से आप आसानी से इसे कट कर सकते हैं। और इस तरह से हम बॉटल को एक फ्लावर का शेप दे रहे हैं और बहुत ही सुंदर सा शो पीस बनकर तैयार होगा इससे। तो ये देखिए, पेटल्स को इस तरह से कट करना है। एक बॉटल में हमें लिड की ज़रूरत पड़ेगी, बाकी बॉटल्स को हम बिना लिड के ही इस्तेमाल करेंगे। ये देखिए, इस तरह से एक पीस कट कर लिया है, ऐसे ही सारे पीसेस कट करने हैं। और इस तरह से हम इसे थोड़ा सा ओपन कर देते हैं एक पीस को। पेटल्स को पीछे की तरफ प्रेस करते हुए ओपन कर लेंगे और उसके बाद सीजर्स लेकर इन्हें हल्का सा इस तरह से दबाना है। ये देखिए, इससे इनकी शार्पनेस ख़त्म हो जाएगी और ये हल्के से मुड़ जाएंगे अंदर की तरफ। ये देखिए, तीनों पीसेस हमने तैयार कर लिए हैं। अब इनको कलर करना है तो पहले मैं वाइट कलर कर रही हूँ। आप ट्रांसपेरेंट बॉटल ले सकते हैं, मेरे पास एक ग्रीन कलर की बॉटल थी तो मैं इन्हीं का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो डबल कोट लगाएंगे कलर, एक बार कलर करके दोबारा कलर करना है। अंदर से भी कलर लगा रही हूँ। अगर आपके पास स्पॉन्ज है तो उससे कलर करेंगे तो ज़्यादा अच्छे से कलर हो पाएगा। बॉटल्स के ऊपर कलर करने के लिए स्पॉन्ज बेटर होता है। और मैं फैब्रिक कलर का इस्तेमाल कर रही हूँ यहाँ पर, वाटर कलर नहीं चलेंगे इसके ऊपर। ये देखिए, एक कोट ड्राई होने के बाद एक कोट और कलर कर दिया है और ये बाकी के पीसेस भी हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। तो दो पीसेस को हम वाइट कलर में कलर कर रहे हैं और एक पीस को हम ग्रीन कलर में कलर करेंगे। ये देखिए, हल्का सा ड्राई होने के बाद हम इसमें हल्का सा रेड कलर मिक्स करेंगे तो ये लाइट पिंक हो जाएगा। ये देखिए, नीचे के पार्ट को भी हमें अच्छे से कलर करना है। पेटल्स पे मैं हल्का सा रेड कलर लगा रही हूँ जो वाइट के साथ मिक्स होके पिंक टच दे रहा है। तो इस तरह से शेडिंग कर दी है हमने इसमें दूसरे कलर के। तो दो पीस हमें इसी तरह से तैयार करने हैं। और ये मैंने एक लिड लिया है इसका बेस बनाने के लिए और यहाँ पर मैं इसे स्पॉन्ज से कलर कर रही हूँ ग्रीन कलर में। कोई भी मीडियम साइज़ का लिड ले सकते हैं किसी भी चीज़ का, हनी की बॉटल का जो लिड होता है वो भी ले सकते हैं, या कोई अचार की बॉटल का लिड आपके पास है उसे भी ले सकते हैं। ये देखिए, ऊपर से कलर कर दिया है इसको ग्रीन। इसे ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे।
और जो सबसे पहले मैंने पेटल्स बनाए थे उनको मैं ग्रीन कलर में कलर कर रही हूँ और बाहर से ही कलर कर रही हूँ, इसमें अंदर कलर नहीं लगाऊंगी क्योंकि ये ऑलरेडी ग्रीन है तो इसमें अच्छा सा कलर आ जाएगा। ये देखिए अंदर से कलर नहीं किया है इसको, ये ऐसे ही अच्छा लग रहा है। अब हम इनको चिपका लेते हैं, ये सूख चुके हैं। तो पहले पिंक कलर के दोनों पीसेस को हम इस तरह से चिपका रहे हैं, ग्लू लगा दिया है और दोनों पीसेस को हम इस तरह से चिपका रहे हैं। दोनों पीसेस में फिर से ग्लू लगाया है और इसको हम चिपका रहे हैं ग्रीन कलर का जो पीस तैयार किया है उसके ऊपर। और देखिए बहुत ही सुंदर सा फ्लावर दिख रहा है। और ये लिड वाला पार्ट है जो ग्रीन कलर का है, नीचे उसमें ढक्कन लगाया है जिसे हम बड़े ढक्कन के ऊपर इस तरह से चिपका रहे हैं। और देख सकते हैं बहुत ही सुंदर सा पीस तैयार हो गया है। और आप इस पर इस तरह से फेरी लाइट्स लगा सकते हैं जिससे बहुत ही सुंदर दिखेगा। आप किसी भी कोने में इसे डेकोरेट कर सकते हैं। इलेक्ट्रिक दिया होता है वो आप इसके ऊपर रख सकते हैं, दिया स्टैंड की तरह से काम कर सकता है। इसमें बीच में होल भी है, आप इसमें फ्लावर्स भी लगा सकते हैं तो फ्लावर पॉट बन जाएगा। तो ये था आज का वीडियो। Thanks for watching.